चेन्ने में भारत और इंग्लाइड के बीच खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच में आर अश्विन ने अपनी बल्लेवाजी से सभी का दिल चीत लिया है दरसल तमिलाडो के स्कलाडी ने चैपाक के स्पीन फ्रेंडली विकेट पर 148 गेंदों में 116 रन बनाए अश्विन ने जबरदस्त बल्लेवाजी करते हुए टेस्ट क्रिकेट में अपना पांचवा शतक ठोगा अश्विन के शतक में मौहमद सीराज का भी बड़ा युगदान रहा मौहमद सीराज ने अश्विन के साथ आकरी विकेट के लिए 148 रनों की साज़दारी की और इसी वज़े से वो अपने शतक तक पहुंश सके इंग्लेंड के खिलाब शतक ठोगने के बाद आर अश्विन तो खुश थे ही लेकिन जिस तरह से जसन मौहमद सीराज ने मनाया उसने सभी को इस तेज गिंद बाच का मुरीद बना दिया अश्विन के शतक के लिए मौहमद सीराज बेहत खुश दिखाई दिये जिसके बाद उने फैंस एक सच्चा टीम प्लियर बता रहे हैं अश्विन जब 99 रन पर थे तो उन्होंने मौहिन अली की गेंद पर आगे बढ़कर शॉट खिला गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लेकर सिलिप के उपर से गई और अश्विन को चार रन मिले अश्विन के शॉट के तुरंट बाद ही मौहमा सिराज के चेहरे पर ऐसी खुशी दिखी जिस जैसे की शतक उन्होंने लगाया हो मौहमा सिराज का ये वीडियो शोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है ये ऑस्टेलिया दोरे पर भी मौहमा सिराज ने अपनी खेल भावना से सभी का दिल जीता था प्रैक्टिस मैच के दौरान जस्प्रिज बुम्रा ने एक शॉट खिला था और गें सीधे कैमरान के सिर पर लग गई थी जिसके बाद सिराज रन लेने की वज़ए सीधा उनकी और भागे थे इस गटना के बाद सिराज को सभी ने सलाम भी किया था आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स पर अपने सुझाव जरूर रखें LD Newsroom के रिपोर